आज हम बनाएंगे मेदू बड़े जिसके लिए मैंने टू मेशरिंग कप उड़त की दाल ली हूँ इसे हम वाश करके सोक करेंगे ओवरनाइट अगर हमारे पास टाइम कम है तो हम 4-5 आज के लिए इसे भिगाएंगे तो भी चल सकता है तो अभी हम इसे क्लीन वाटर से वाश करने के बाद मैंने इसमें 5 मेशरिंग कप पानी दाल के इसे मैं 4-5 आवर्स के लिए सोक करने रख दूगी इसे सोक करके हमने 4-5 आज हो गए अब हम यह पानी पूरा ड्रेंड कर लेंगे इसे ड्रेंड करने के बाद हम एक और बार फिर से इसको प्लीन वाटर से वाश करेंगे एक और एक बार हमने वाश कर लिए अब इसे भी ड्रेंड कर लेंगे अब उड़त की डाल को हम बिना पानी डाले फाइन पेस्ट बना लेंगे इसका अगर बिना पानी डाले यह ग्राइंड नहीं हो रहा है अगर आपको ऐसा लगता है कि बहुत जरूरत है तो सिर्फ वन टेबल स्पून पानी आप हर राउंड में ग्राइंड करने के टाइम दाल सकते हैं देखिए पेस्ट रेडी है और कितना थिक है यह है यही इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इसे हम अच्छे से इस तरह से एक ही डारेक्शन में बीट करेंगे तो इससे जो मेदू वड़े है वो क्रिस्पी और फ्लफी बनेंगे और हमें इससे अप्रॉक्सिमेटली 3-4 मिनिट के लिए बीट करना है मेदू वड़े के बैटर को बीट करने के बाद हम इन इंक्रिडियन्स को चॉपर में चॉप कर लेंगे यह है थोड़ी सी कोत्मेर अप्रॉक्सिमेटली 3 टेबल स्पून 1 इंच जिंजर का पीस तीन हरी मिर्ची है आप अपने टेस्ट के हिसाब से ज्यादा कम कर सकते हैं और यह है दो मीडियम साइज कोकिनिट के पीसिस और दस से बारा कड़ी पत्ता भी हम चॉप कर लेगे इसके साथ देखिए हमने सभी इंग्रीडियन्स को चॉप कर लिए है इसमें बिल्कुल पानी नहीं दाना है इसका पेस्ट नहीं बढ़ाना है बस इससे चॉप करना है इससे हम हब मेदू वड़े की बैटर में आड़ कर देगे 1 तीजपून जीरा ब्लैक परण पावडर 14 तीजपून हिंग्र यह दालक्यां अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिये है अब हम इसे 3-4 गंटा कवर करके रेस्ट करने देगे इसे रेस्ट करके चार गहंटा हो गया है अब इसमें एड करेंगे सॉल्ड अब अपने टेस्ट के साब से सॉल्ड एड कर ले और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और इसमें मिक्स कर लेगे चार घंटा रेस्ट के बाद भी अगर हमें उसी टाइम पर मेदूबड़े नहीं फ्राई करने हैं तो हम यह बैटर को रेफ्रिजरेट कर देंगे इसमें सॉल्ड और सोडा एड नहीं करेंगे जब बनाना होंगा तब हम फ्रीज में से बाद निकालेंगे अदा गंटा पहले ही निकाल लेंगे बार उसकी ठंड़ पूरी निकल जाने के बाद तब हम सॉल्ड और सोडा एड करेंगे मतलब यह है कि जब हमें बनाना है तभी ही सॉल्ड और सोडा एड करना है मेदुबडे तलने के लिए पहले हम एक प्लेट में एक डिश में पाणी ले लेंगे इसके अंदर हमारे दोनों हातों को दिगा देंगे दोनों को घीला कर लेंगे फिर इसमें से जितना हमें मेदुबडे की साइस चाहिए उसके साफ से हम बैटर लेंगे बेटर लेके दोनों हाथों से इसको इस तरीके से पहले फॉर्म करेंगे पेड़े की तड़ा फॉर्म करने के बाद हम इसके अंदर इस तरीके से गैप करेंगे या थम से करो या मिडल फिंगर से करो हम इसके अंदर इस तरीके से होल करेंगे और यह होल को मेंटेन करने के लिए इस तरीके से फिंगर भी हम ऐसा करके फिर ऑईल में डालेंगे हर वक्त मेदुवड़ा बनाने के लिए हम हातों को पहले गीला कर ले गए यह एक और मेधड हम आपको बता देते हैं हाई फ्लेम पे गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राइ कर लेगे देखिए इस तरह से इसका कलर होना चाहिए जैसे यह कलर उप्टेन होगा हमसे टिशू पेपर पे निकाल लेगे मेदुवड़ा ब्रेडी है इसे हमने साउट इंडियन कोकेनट चटनी के साथ सर्फ किये है चटनी की लिंग मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी और यह सामबर जो गिट्स की पैकेट आते हैं सामबर मसाला के उसी पैकेट से हमने सामबर बनाएं